Hi guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूँ बथुआ और आलू की ग्रेवी वाली सब्जी। बनाने का जो तरीका है बहुत ही आसान है, आप आराम से बना सकते हो। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। वैसे काफ़ी लोगों को बथुआ नहीं पसंद होता है, तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए और फिर इस तरीके से बथुआ आलू की ग्रेवी वाली सब्जी बना करके सर्व करोगे ना अपने घर वालों को, देखिएगा उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। तो चलिए इस रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें बथुआ को बॉईल करना है। एक बर्तन में रख दीजिए गर्म होने के लिए और इसमें एक ग्लास पानी ऐड करेंगे। फिर इसमें हम बथुआ डालेंगे बॉईल करने के लिए। तो बथुआ को जो है सबसे पहले आप धो लीजिएगा ताकि जो भी धूल मिट्टी हो वो निकल जाए। और बथुआ का जो पीछे डंडी होती है ना, मोटी वाली, हार्ड रहती है थोड़ा सा, उसे निकाल देंगे, सॉफ्ट पार्ट लेंगे। साथ में मैंने यहाँ पर लिया हुआ है पालक। अगर आप चाहें तो सिर्फ बथुआ से भी इस सब्जी को बना सकते हैं। मेरे पास एक गड्डी पालक थी और एक गड्डी बथुआ, इसलिए मैंने दोनों को मिक्स कर दिया है। तो दोनों चीज़ों को हम साथ में बॉईल करेंगे। कैप लगा करके चार से पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए ढक करके। उसके बाद आप देखोगे कि दोनों चीज़ बढ़िया से पक चुका है। ये देखिए काफ़ी क्वांटिटी में जो है कम हो गया है। तो इसे जो है पानी से बाहर निकाल करके रख दीजिए ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाए तो इसे ग्राइंड करके पेस्ट बना लेंगे। जो पानी बचा हुआ है इसे हम साइड में रखेंगे। आगे जो है ना रेसिपी में हम इस पानी का यूज़ करेंगे। तो चलिए सब्जी बनाना शुरू करेंगे। एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दीजिए और उसमें डालेंगे दो चम्मच रिफाइंड ऑयल। ऑयल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसमें हमें फ्राई करना है आलू। तो मैंने यहाँ पर ये चार आलू लिया हुआ है और छोटे-छोटे टुकड़े में चॉप कर लेंगे कुछ इस तरीके से। आलू ऐड करिए और इसे पहले कलछी से मिक्स कर दीजिए ऑयल में। फिर हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। हल्दी का छिड़काव कर देने से आलू में बहुत ही प्यारा सा कलर आ जाएगा। बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। अलट पलट करते हुए पाँच मिनट में मैक्सिमम जो है आलू आपका बढ़िया से फ्राई हो जाएगा। जैसे ही आलू ऊपर से क्रिस्पी दिखने लगे और हल्का सा कलर चेंज हो जाए कुछ इस तरीके से देखिए, तो आलू को ऑयल से बाहर निकाल करके हम रख लेते हैं। सारी तैयारी हो चुकी है, अब हम ग्रेवी बनाना शुरू करेंगे। तो इसी ऑयल में जो है ना ऐड कर दीजिए एक चम्मच जीरा। जीरा अच्छी तरह से क्रैश हो जाए फिर इसमें हम डालेंगे प्याज। तो मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज जो है पतले स्लाइस में चॉप करके लिया हुआ है। प्याज को ऑयल में अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए।
फिर इसमें हम ऐड करेंगे सूखी लाल मिर्ची, तो मैंने ये दो लिया हुआ है। इसी के साथ इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट। ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, अगर आप ज़्यादा यूज़ करोगे ना अदरक लहसुन पेस्ट तो सब्जी का जो फ्लेवर है वो हार्ड हो जाएगा, इसलिए थोड़ा सा यूज़ करेंगे। मिक्स करते हुए दो मिनट तक पका लीजिए। जैसे ही लाइट ब्राउन कलर आपकी प्याज हो जाती है, फिर इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच भर करके लाल मिर्ची पाउडर। बाकी हम अभी कोई मसाला यूज़ नहीं करेंगे, मसाला हम बाद में डालेंगे आखिरी में। तो लाल मिर्ची पाउडर को बढ़िया से मिक्स कर दिया है मैंने, बहुत ही प्यारा सा कलर दिख रहा है। अब इसमें हम डालेंगे पालक और बथुआ का पेस्ट। तो ग्राइंड करते समय ध्यान रखिएगा बिल्कुल भी जो है बड़े टुकड़ा नहीं रहना चाहिए, अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेना है आपको। पेस्ट को डालने के बाद मिक्स करिए और चार पाँच मिनट तक पकाइए। इसे मिक्स करते हुए ढकेंगे नहीं, अगर आप ढक दोगे ना तो जो ग्रीन ग्रीन कलर दिख रहा है ये कलर जो है डार्क हो जाएगा, इसीलिए खुले में इसे मिक्स करते हुए पकाइए। फिर उसके बाद इसमें हम डालेंगे आलू, साथ में एक चम्मच नमक ऐड करेंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक कम ज़्यादा कर सकते हैं। सभी चीज़ों को मिक्स कर दीजिए और फिर इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। तो बथुआ और पालक को बॉईल करने के बाद जो बचा हुआ पानी था ना, ये उसी पानी का मैंने यहाँ पर यूज़ किया हुआ है। पानी को अच्छे तरीके से मिक्स कर दीजिए और ये पानी कच्चा नहीं है, बॉईल है, इसीलिए हमें इसे पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। साथ में हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो मैंने यहाँ पर एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया हुआ है और उसे थोड़े बड़े टुकड़े में चॉप किया है। जितना बड़ा टुकड़ा आप आलू का रख रहे हैं ना, उतना ही बड़ा टमाटर का भी रखेंगे। ऐड करने के बाद इसे मिक्स कर दीजिए और ढक करके चार से पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए। ध्यान रखिएगा कि टमाटर बहुत ज़्यादा गलना नहीं चाहिए, उसके पीसेस जो है ना अलग-अलग रहने चाहिए। चार मिनट के बाद मैंने कैप उठाया हुआ है और आप देख पा रहे हो सब्जी को मिक्स कर दिया मैंने। कुछ इस तरीके से ग्रेवी इसकी है और टमाटर बिल्कुल भी गला नहीं है। तो यहाँ पर ये सब्जी हमारी तैयार हो चुकी है। इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। बहुत ज़्यादा मसाला का यूज़ नहीं करेंगे, अगर आप ज़्यादा मसाले का यूज़ कर दोगे ना तो सब्जी में मसाले का टेस्ट ज़्यादा आएगा, बथुआ कम टेस्ट कम आएगा। इसीलिए अच्छी तरीके से मसाले को मिक्स कर दीजिए और आपकी ये सब्जी बन करके तैयार हो चुकी है। इसे गर्मा गर्म पूड़ी, पराठा, चावल, रोटी किसी के भी साथ सर्व किया जा सकता है। घर पे छोटा-मोटा प्रोग्राम हो तब भी आप इस सब्जी को बना करके सर्व कर सकते हो। उम्मीद करती हूँ कि रेसिपी आप लोगों को पसंद ज़रूर आई होगी। आप लोग पहले अपने घर पे ट्राई करिएगा, उसके बाद मुझे comment करके comment बॉक्स में बताइएगा कि सब्जी कैसी लगी आप लोगों को। मिलते हैं हम आप लोगों के साथ एक नई रेसिपी में। Bye guys.